रजिस्ट्रेशन के रजिस्ट्रेशन का मैंने बताया कि अगर एस जी टी या GST में रजिस्ट्रेशन करवा लिया है किसी पर्सन ने, तो क्या माना जाएगा कि उसने ऑटोमेटिकली सी GST में भी रजिस्ट्रेशन करवा लिया है। उसके बाद अब पढ़ा था सेक्शन 27 में अपन ने पढ़ा था कि जो सीटीपी और एनआरटीपी होते हैं उनको रजिस्ट्रेशन कब किस प्रकार से कितने दिन पहले करवाना होता है। 27 में अपन ने पढ़ा था कि जो सीटीपी और एनआरटीपी होते हैं उनको बिजनेस स्टार्ट करने से 5 दिन पहले रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, 5 दिन पहले रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। दूसरा, इनको जो भी रजिस्ट्रेशन करवाया जाएगा, इनको जो भी रजिस्ट्रेशन दिया जाएगा वो मैक्स टू मैक्स कितने टाइम पीरियड के लिए दिया जाएगा, 90 डेज के लिए इनको रजिस्ट्रेशन दिया जाएगा। अगर फर्दर इनको रजिस्ट्रेशन और एक्सटेंशन करवाना है तो इनके पास अगर सफिशिएंट कोई काज है, अगर प्रॉपर ऑफिसर को ऐसा लगे कि इनको एक्सटेंशन देना चाहिए तो वो 90 डेज का फर्दर एक्सटेंशन भी दे सकता है इनको। दूसरा कि जो सीटीपी और एनआरटीपी होंगे इनको रजिस्ट्रेशन के टाइम इनके एडवांस में इनको पूरा टैक्स क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। इनको अपनी एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी निकालनी पड़ेगी और एडवांस में ही पे करना पड़ेगा। दूसरा, ये जो भी टैक्स पे करेंगे वो क्रेडिट लेजर का यूज नहीं कर पाएंगे। ये इनको जितना, इनके द्वारा जितना भी टैक्स चुकाया जाएगा वो कैश लेजर के थ्रू डिपॉजिट करवाया जाएगा। उसके बाद अपन ने पढ़ा था कि सीटीपी एनआरटीपी को 5 दिन पहले रजिस्ट्रेशन करवाना रहेगा और जो एनआरटीपी रहेगा वो अपने डॉक्यूमेंट्स कोई पासपोर्ट और वीजा के थ्रू क्या करवा सकता है, रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। एनआरटीपी को रजिस्ट्रेशन के लिए कौन सा फॉर्म पड़ा था अपन ने, सीटीपी के लिए तो नॉर्मल फॉर्म REG 01 file किया जाता है और एनआरटीपी के लिए अपने फॉर्म पड़ा था REG 09। NRTP को रजिस्ट्रेशन के लिए REG 09 file करना पड़ता है। और उसके बाद अपन ने पढ़ा था कि इनको जो रजिस्ट्रेशन दिया जाएगा वो मैक्स टू मैक्स 90 डेज का दिया जाएगा। 90 डेज के बाद भी एक्सटेंड किया जा सकता है अगर प्रॉपर ऑफिसर को इनफ लगे, अगर उसको ऐसा लगे कि इनका टाइम पीरियड बढ़ाना चाहिए तो वो 90 डेज का फर्दर एक्सटेंशन दे सकता है। उसके बाद अपन ने देखा था सीटीपी और एनआरटीपी में डिफरेंस क्या होता है। तो सीटीपी, सीटीपी और एनआरटीपी में मेजर डिफरेंस मैंने ये बताया था कि सीटीपी तो इंडिया का रेजिडेंट होता है और एनआरटीपी इंडिया का नॉन रेजिडेंट होता है। सीटीपी इंडिया में दूसरे स्टेट में बिजनेस करने के लिए जाता है जहाँ पे उसका फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं होता, जबकि एनआरटीपी किसी दूसरी कंट्री, कंट्री से इंडिया में बिजनेस करने के लिए आया है, जहाँ पे भी उसका फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं होता है। सीटीपी होता है उसके पास पेन नंबर होता है, वो पेन के बेस पे रजिस्ट्रेशन करवा लेता है, और एनआरटीपी के पास पेन नहीं होता तो वो किस बेस पे करवाता है, उसके पास जो भी अदर डॉक्यूमेंट लाइक उसका पासपोर्ट, वीजा वगैरह उनके बिहाफ पे वो रजिस्ट्रेशन करवा लेगा। दूसरा मैंने बताया था कि सीटीपी को रजिस्ट्रेशन के लिए आरईजी जीरो फाइल करना पड़ता है और एनआरटीपी को रजिस्ट्रेशन के लिए आरईजी जीरो नाइन फाइल करना पड़ता है। तीसरी चीज इसमें मैंने बताई थी आपकी, आपको कि जो भी सीटीपी रहेगा वो क्या कर लेगा, वो itc क्लेम कर लेगा, जितने भी उसने इनवर्ड सप्लाई किए उस पर वो itc क्लेम कर लेगा। जबकि एनआरटीपी में क्या बताया था, केवल उसने जितनी गुड्स या सर्विसेज का इंपोर्ट किया है उन्हीं का वो क्या कर पाएगा, itc क्लेम कर पाएगा। सीटीपी जो रहेगा वो कौन सी सप्लाई करेगा, in the course of furtherance of business वाली सप्लाई करेगा, मतलब जो उसका बिजनेस है वो सप्लाई करेगा तो ही उसको टैक्स देना पड़ेगा, अदरवाइज टैक्स नहीं देना पड़ेगा। जिसका एग्जांपल बताया था मैंने कि जैसे मेरा कपड़े का बिजनेस है, अब मैं दिल्ली में जैसे कपड़े का बिजनेस करने के लिए आया ओकेजनली, तो अब वहां पे जैसे फॉर एग्जांपल मैंने दस लाख रुपए का कपड़ा बेचा, वो तो मेरा क्या हो गया, फर्दरेंस ऑफ हो गया, सप्लाई हो गई, तो उस पे तो मेरे को टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन वहीं पे अगर मेरे को जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास फंड की कमी हो गई तो मैंने मेरे पर्सनल कोई कंप्यूटर लैपटॉप वगैरह बेच दिया, तो बेचने पे जो भी GST लगा वो मेरे को GST नहीं, गवर्नमेंट को पे नहीं करना पड़ेगा। तो ये सब अपने डिफरेंस में देखे थे। उसके बाद अपने पढ़ा था सेक्शन 28, 28 में जैसे ही अपन सॉरी एसजीएसटी या फिर यूटीजीएसटी रजिस्ट्रेशन में कोई चेंज करवाएंगे तो वो ऑटोमेटिक किसमें चेंज हो जाएगा, वो सीजीएसटी में भी चेंज हो जाएगा। अमेंडमेंट अपन को करवाना होता है, जैसे कोई भी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल वगैरह या फिर बिजनेस पैलेस कुछ नहीं है, जिस दिन अपन को रजिस्ट्रेशन चेंज करना है उसके अगले पंद्रह दिन में हमें क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर ऑफिसर को नोटिस देना पड़ेगा, मतलब उसको अमेंडमेंट के लिए या फिर चेंज के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। अब जैसे अपन उसको नोटिस देंगे या फिर एप्लीकेशन लगाएंगे, अब वो क्या करेगा, या तो उस एप्लीकेशन को अप्रूव कर, अप्रूव कर देगा तो ठीक है, अगर रिजेक्ट करेगा तो रिजेक्ट करने से पहले वो क्या करेगा, हमें जो भी पर्सन है टैक्सेबल पर्सन है उसको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हियर देगा, मतलब रिजेक्शन से पहले वो उसको एक सुनवाई का मौका देगा कि इस वजह से आपका रजिस्ट्रेशन हमें अमेंड नहीं कर रहे हैं। और दूसरा कि इसमें क्या डिम्ड किया जाएगा कि अगर एस जी या फिर यूटी में वो अमेंडमेंट हो गया तो वो ऑटोमेटिक क्या डिम्ड किया जाएगा कि सीजीएसटी में भी वो अपना वो अपना ऑटोमेटिक चेंज हो गया है। इसके बाद अपन ने पढ़ा था सेक्शन 29। 29 में आपको मैंने बताया था कैंसिलेशन के बारे में कि देखो रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवाना पड़ता है तो अपन कैसे करवा सकते हैं या फिर अपना किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन कैंसिल। मैंने आपको बताया था कि जो रजिस्ट्रेशन होता है वो दो प्रकार से कैंसिल हो सकता है। एक तो हो सकता है कि प्रॉपर ऑफिसर है उसको सफिशिएंट काज लगे कि इसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देना चाहिए, तो वो किस बेस पे कर सकता है, ओन मोशन या फिर सुओ मोटो बेस पे वो क्या कर सकता है, मेरा खुद का रजिस्ट्रेशन वो खुद ही कैंसिल कैसे हो सकता है मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल? दूसरा हो सकता है कि मैंने कोई रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने के लिए एप्लीकेशन लगा दियो, मतलब जो भी टैक्सेबल पर्सन है उसने खुद ने अप्लाई कर दिया कैंसिल करने के लिए, तो इन दो बेस पे क्या हो सकता है, मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल होता है, हो सकता है, जिसमें से वो रजिस्ट्रेशन कैंसिल कब कर सकता है। जैसे रजिस्ट्रेशन पर रजिस्टर्ड पर्सन का मैंने बताया था कि रजिस्टर्ड पर्सन या तो एप्लीकेशन खुद देगा, एप्लीकेशन खुद देकर कैसे कैंसिल करवा सकता है, या तो रजिस्टर्ड पर्सन खुद एप्लीकेशन देगा, या अगर वो खुद एप्लीकेशन देके उसको रजिस्ट्रेशन को कैंसिल करवा सकता है। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको कुछ सर्कमस्टांसेस, सर्कमस्टांसेस बताए थे कि कौन कौन से ऐसी परिस्थितियां जिनके बिहाफ पे एक रजिस्टर्ड पर्सन रजिस्ट्रेशन को कैंसिल करवाने के लिए एप्लीकेशन लगाता है। तो उसमें मैंने बताया डिसकंटिन्यू हो गया हो रजिस्ट्रेशन, अगर वो कैंसिल करवा रहा है तो उसका रीजन क्या हो सकता है, या तो उसका बिजनेस डिसकंटिन्यू हो गया हो, बंद हो गया हो, या उसने बिजनेस को ट्रांसफर कर दिया हो, या फिर अमलगमेशन हो गया हो किसी दूसरी लीगल एंटिटी के साथ, या फिर डिमर्जर हो गया हो, या फिर डिस्पोजल हो गया हो। अगर इस प्रकार का कोई काम हो गया तो वो क्या कर रहा है, या फिर उसका जो बिजनेस का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें चेंज हो गया। हो सकता है पहले कंपनी था फर्म हो गया, पहले एचयूएफ था फिर अब कंपनी हो गया, मतलब उसके बिजनेस कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चेंज हो गया। तीसरा अपन ने पढ़ा था कि जो टैक्सेबल पर्सन है, जो कौन से टैक्सेबल पर्सन जो अपन ने पढ़ा था वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन के बारे में, अगर उनके अलावा जो अब 22 और 24 में कवर नहीं होते हो वो भी क्या कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन को कैंसिल करवा सकते हैं। मतलब ना तो उनका टर्नओवर 22 में एक्सीड कर रहा है उस लिमिट से, ना ही वो 24 में जो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन को कैंसिल करवा सकते हैं। दूसरा मैंने बताया था कि प्रॉपर ऑफिसर अब कब कैंसिल करेगा, ये तो अपन ने पढ़ लिया कि जो टैक्सेबल पर्सन है वो खुद एप्लीकेशन लगा के कैंसिल करवा देगा। अब मैंने क्या बताया था दूसरा कि अब दूसरे रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर। अभी बात कर रहे थे अपन सेक्शन 29 के बारे में, तो 29 में मैंने आपको क्या बता दिया कि अगर जो भी रजिस्टर्ड पर्सन है वो खुद एप्लीकेशन लगा के क्या करवा सकता है, अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा सकता है। दूसरा, वो अगर खुद नहीं लगा रहा तो प्रॉपर ऑफिसर क्या कर लेगा, प्रॉपर ऑफिसर खुद अपने ओन मोशन के बिहाफ पे उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देगा। लेकिन अब प्रॉपर ऑफिसर के पास भी भाई कोई ना कोई तो रीजन होना चाहिए ना कि उस रीजन के बेस पे वो मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहा है। तो देखो कौन कौन से रीजन बता रहा है अपने पास यहाँ पे। एक तो उसके पास रीजन हो सकता है कौन सा, कि जैसे कोई पर्सन है वो कंपोजिशन स्कीम में टैक्स पे कर रहा था और उसने लगातार तीन साल से क्या नहीं फाइल किया हो, उसका अपना रिटर्न फाइल नहीं किया हो, लगातार तीन साल से उसने अपना रिटर्न फाइल नहीं किया हो, तो वो रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकता है। या फिर जो कंपोजिशन स्कीम के अलावा अदर कोई पर्सन है ठीक है। उसके अलावा जो अपन नॉर्मल पर्सन है वो अगर छह महीने से लगातार छह महीने से रिटर्न फाइल ना करे तो भी हमारा रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया जा सकता है। तीसरा, तीसरा मैंने बताया था कि कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन है उसने जो रजिस्ट्रेशन लिया है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं हूँ, मैंने जो रजिस्ट्रेशन करवाया वो फ्रॉड करके करवाया है, मतलब गलत सूचनाओं से मैंने रजिस्ट्रेशन करवाया है, या फिर मैंने क्या किया है, मिस स्टेटमेंट फैक्ट दिया है, मतलब गलत तथ्य, गलत तथ्यों के आधार पे मैंने रजिस्ट्रेशन करवाया है, तो मेरा रजिस्ट्रेशन वो कैंसिल कर सकता है। तीसरा मैंने बताया था कि अगर कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन किसका कॉन्ट्रावेंशन कर रहा हो, gst के प्रोविजन का कॉन्ट्रावेंशन कर रहा हो, हो सकता है कि उसने जो रजिस्ट्रेशन में प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस बताया था वहां पे उसका बिजनेस ही नहीं है। हो सकता है कि उसने क्या कर दियो, फर्जी इनवॉइस या फिर बिल इश्यू कर दियो, सप्लाई तो की नहीं, itc लेने के चक्कर में उसने क्या कर दियो, फर्जी बिल या इनवॉइस इश्यू कर दियो और उसने 171 के प्रोविजन को वॉयलेट कर दियो, तो क्या कर दिया जाएगा, उसका प्रॉपर ऑफिसर के द्वारा रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया जाएगा। ठीक है। लेकिन अब देखो रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने से पहले प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा, उसको एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हियर देगा, सुनवाई का मौका देगा कि आपका इस वजह से हम लोग क्या कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहे हैं। अगर आपको जैसे कोर्ट वगैरह में बोला जाता है ना कि आपको अपनी साइड से या अपनी सफाई में कुछ बोलना है तो बता सकते हो, तो वो रजिस्टर्ड पर्सन बता देगा, तो अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हियर दिया जाएगा।
Opportunity.
फिर अपन ने इसमें पढ़ा था 29(3, ये सबसे इंपॉर्टेंट था प्रैक्टिकल लाइफ के लिए। मैंने बताया कि अगर किसी भी टैक्सेबल पर्सन का रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया किसने, प्रॉपर ऑफिसर ने, तो उसकी जितनी भी ड्यूज लाइबिलिटीज है उस पर जितना भी टैक्स लाइबिलिटी पेंडिंग चल रही है उस पेंडिंग लाइबिलिटी पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। मतलब वो ये नहीं बोल सकता कि मेरा तो रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया अब मैं टैक्स का पेमेंट नहीं करूंगा। इवन रजिस्ट्रेशन कैंसिल भी हो गया तो तुम्हारा जो पुराना टैक्स लाइबिलिटी है वो आपको पे ही करना ही पड़ेगा। आप ये बोलकर बच नहीं सकते कि मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया मैं टैक्स नहीं दूंगा। उसके बाद 29(4 पढ़ा था। 29(4 में अपन ने क्या पढ़ा था कि अगर SGST UTGST में मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया तो उसको क्या डिम्ड किया जाएगा कि वो CGST में भी कैंसिल हो गया। 29(4 और 26, ए, 26 ये दोनों सेम ही आते हैं, ठीक है ना।
Yes sir.
और वहां पे तो आता है रजिस्ट्रेशन का, यहाँ पे आता है कैंसिल का। तो एसजी या फिर यूटी में मैंने कैंसिल करवा लिया तो क्या माना जाएगा कि वो सेंट्रल लेवल का भी मेरा ऑटोमेटिक ही कैंसिल हो गया। उसके बाद मैंने बताया था कि जो अगर रजिस्ट्रेशन कैंसिल होता है तो ऐसी सिचुएशन में जो भी इनपुट्स पड़े हैं, इनपुट्स कौन से, या तो रॉ मटेरियल या फिर डब्ल्यूआईपी या फिर फिनिश गुड्स है, एंड जो भी कैपिटल गुड्स पड़ी है इन पे जितनी भी itc मैंने अवेल कर रखी है वो itc मेरे को रिवर्स करनी पड़ेगी। रिवर्स कैसे करनी पड़ेगी, जैसे फॉर एग्जांपल कैपिटल गुड्स का अलग करेंगे और इनपुट्स का अलग करेंगे। इनपुट्स पे जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास कोई भी दस लाख, मैंने 20 लाख रुपए के कोई इनपुट्स खरीदे थे, बीस लाख रुपए पे मैंने gst चुकाया था, जैसे दस परसेंट दो लाख रुपए gst चुकाया था, दो लाख रुपए, ठीक है। अब बीस लाख में से जैसे मेरे पास दस लाख रुपए का स्टॉक और पड़ा है, उस दस लाख रुपए की मार्केट वैल्यू कितनी है आज?
Yes.
जैसे दस लाख रुपए की मार्केट वैल्यू आज बारह लाख रुपए, तो बारह लाख रुपए अगर फॉर एग्जांपल मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं होता तो मैं बारह लाख रुपए इसको बेचता तो मेरे को आउटपुट टैक्स कितना मिलता? बारह लाख का दस परसेंट निकाल लो, एक लाख बीस हजार रुपए मेरे को आउटपुट टैक्स मिलता, ठीक है।
Yes sir.
अब ये क्या बोल रहा है कि अब इन दोनों में से जो, जो एक तो आपने ऑलरेडी इनवर्ड के टाइम पे लिया था और दूसरा अब आउटवर्ड सप्लाई अज्यूम करके देखो, अब इन दोनों में से जो भी हायर टैक्स आएगा आपका वो टैक्स आप हमें क्या कर दो, पेमेंट कर दीजिए। इन दोनों में से जितना भी टैक्स आया आपका, जितना भी itc आया उसका आप हमें पेमेंट कर दीजिए, ठीक है।
Yes sir. Higher.
हाँ, हायर लेते हैं। दूसरा मैंने बताया था कैपिटल गुड्स के बारे में। कैपिटल गुड्स में था कि कैपिटल गुड्स का जितने टाइम पीरियड हमने यूज कर लिया ना उतने टाइम पीरियड का itc कम कर देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल कोई कैपिटल गुड्स मैंने पिछले साल ट्वेंटी नाइन में खरीदा था, नाइनटीन में खरीदा था, नाइनटीन में खरीदा कब, फर्स्ट अप्रैल नाइनटीन को खरीदा, और अब जैसे फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी को मेरा रजिस्ट्रेशन हो गया कैंसिल, फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी को कैंसिल हो गया। इट मीन्स मैंने कितने दिन यूज किया उसका, ट्वेल्व मंथ यूज किया, ठीक है।
Yes sir.
मैंने उसको खरीदा जैसे बीस लाख का, बीस लाख का खरीदते टाइम मैंने एटीन परसेंट तीन लाख साठ हजार रुपए का उस पर gst चुकाया था, ठीक है। अब आज उसकी अगर मैं ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी में अगर उसको बेचूं तो उसकी मार्केट वैल्यू जैसे हो रखी है दस लाख रुपए, ठीक है। अब दस लाख रुपए, तो अब दस लाख रुपए में कितना gst लूंगा, वो कैसे निकालेंगे अपन? वो निकालेंगे अपन जैसे फॉर एग्जांपल कि उसका रिमेनिंग टाइम पीरियड कितना बचा है। जैसे तीन लाख साठ हजार रुपए का itc मैंने क्लेम कर रखा है, उस तीन लाख साठ हजार में से क्या कर लेंगे, तीन लाख साठ हजार रुपए कितने टाइम पीरियड का, मैंने बताया कैपिटल गुड्स की लाइफ टाइम अपन अज्यूम करते हैं सिक्सटी मंथ है या फिर फाइव ईयर, तो सिक्सटी मंथ का itc अपने पास कितना है, तीन लाख साठ हजार रुपए। अब इसको अपन को निकालना कितने का है, जैसे मैंने बारह महीने यूज कर लिया तो यूज कितने महीने नहीं किया, मैंने फोर्टी एट मंथ यूज नहीं किया, मतलब फोर्टी एट मंथ की जो itc रहेगी वो मेरे को रिवर्स करनी पड़ेगी। अब इसको सोल्व कर लो कितना आ रहा है, जितना आएगा उतनी itc मेरे को रिवर्स करनी पड़ जाएगी। जैसे आया अपना सिक्स, सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड के बाद में आया तीन लाख वो छह दूनी और टू एट्टी एट थाउजेंड आया मेरे अकॉर्डिंग तो,
यस सर। सर मतलब जितने सर इन
टू एट्टी एट थाउजेंड। अरे जितना टाइम पीरियड अपन ने कैपिटल गुड्स का यूज कर लिया ना, उतने टाइम पीरियड का आईटीसी हमें कम कर देना है। अपन ने बारह महीने का यूज कर लिया उसे, तो अपन को रिटर्न रिवर्स कितने टाइम पीरियड का करना है, फोर्टी एट मंथ का करना है, तो ऑटोमेटिकली वो ट्वेल्व मंथ का कम हो गया ना,
हाँ सर ठीक है।
ठीक है ना। या फिर इसको दूसरी साइड से ऐसे करना चाहो कि इसमें वन मंथ का निकाल लो कि ट्वेल्व मंथ का आईटीसी कितना होता है, फिर ट्वेल्व मंथ का जितना भी आएगा उसको तीन लाख साठ हजार में से कम कर देना, फिर वो देख लेना,
यस सर। और सर हम आईटीसी वाले में भी कर रहे थे ना कैपिटल गुड्स के लिए, फिर हम फाइव फाइव परसेंट कम कर रहे थे पर क्वार्टर।
ठीक है। हाँ हाँ,
तो सर वैसे क्यों नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, अलग क्यों है?
अरे अरे यहाँ पे अपन एटीन फोर में बताया था ना मैंने, एटीन सब क्लोज फोर पढ़ा था अपन ने आईटी आईटीसी वाले चैप्टर में। वहां पे तो अपन क्या करते हैं,
सेम है सिक्सटी सिक्सटी मंथ ये सर वहां पर भी ऐसी है, सिक्सटी मंथ का क्राइटेरिया है उधर भी।
क्या, हाँ वही तो बता रहा हूँ, एटीन फोर में बताया था ना कि जो भी कैपिटल गुड्स खरीदी जाती है उसका लाइफ कितना माना जाता है, सिक्सटी मंथ माना जाता है। हो सकता है या तो वो उससे ज्यादा काम आए, हो सकता है कम आए, लेकिन एक में अपन को सिक्सटी मंथ बताया गया है कि वो कैपिटल गुड्स अपन को छह महीने छह महीने नहीं साठ महीने या फिर पांच साल उसकी लाइफ टाइम बताई गई है। तो अब पांच साल में से अपन ने जितना यूज कर लिया उतना तो कम कर देंगे, और जितना उसका रिमेनिंग पीरियड बचा है उतना अपन रिवर्सल कर देंगे, ठीक है।
ओके सर ठीक है।
उसके बाद क्या पढ़ा था, उसके बाद देखो क्या आ रहा है अपना ट्वेंटी नाइन फोर। उसके बाद ये रूल एट, रूल एट और नाइन ये वही आगे जो रजिस्ट्रेशन में मैंने बताया था कि सबसे पहले पार्ट ए में देखो पेन, मोबाइल नंबर, ईमेल वगैरह देना पड़ेगा।
हाँ।
आर ई जी जीरो वन का पार्ट ए भरेंगे तो उसमें ये बताना पड़ेगा, फिर पेन, मोबाइल नंबर ये बताने पड़ेंगे अपन को, क्या क्या बता रखे हैं इसमें, पढ़ लेना है इसको, रीडिंग लगा लेना एक बार। दूसरा फिर अगर जैसे अपन पार्ट ए फाइल करेंगे तो अपने पास क्या जनरेट होगा, टीआरएन नंबर जनरेट होगा।
ठीक है
उस टीआरएन नंबर के हेल्प से अपन क्या करेंगे, आर ई जी जीरो वन का पार्ट बी फाइल करेंगे। पार्ट बी में अपन जो नेसेसरी डॉक्यूमेंट है वो फाइल करेंगे। और फिर अपन को आर ई जी जीरो टू में क्या मिलेगी, एक्नॉलेजमेंट मिलेगा। एक्नॉलेजमेंट किस में मिलेगा अपन को, आर ई जी जीरो टू में मिलेगा। फिर उसके बाद अपन ने क्या पढ़ा था कि जैसे अपने को एक्नॉलेजमेंट मिलेगी, एक्नॉलेजमेंट के बाद अपन क्या करेंगे, वेरी एप्लीकेशन लगाएंगे, अप्रूवल के लिए अप्लाई कर लेंगे।
जैसे अपन अप्लाई करेंगे तो वो एप्लीकेशन क्या कर दी जाएगी, या तो अपनी इन ऑर्डर हो जाएगी या फिर इन ऑर्डर नहीं होगी। इन ऑर्डर होगी तो इसी सिचुएशन में रजिस्ट्रेशन दे दिया जाएगा अपने को कितने टाइम पीरियड में, ओनली थ्री डेज में। जिस दिन अपन ने पार्ट बी भरा था उसके अगले तीन दिन में हमें रजिस्ट्रेशन दे दिया जाएगा। उसके बाद आया था कि अगर उसमें डेफिशिएंसी है, कोई कमी है, तो इस
यस।
रूल ट्वेल्व अपन को बताएगा टीडीएस के बारे में। वैसे टीडीएस का ज्यादा टॉपिक अपने सिलेबस में है नहीं, टीडीएस के बारे में कुछ भी, केवल अपन को फॉर्म नंबर याद रखने हैं कि टीडीएस और टीसीएस वालों को कौन से फॉर्म फाइल करने पड़ते हैं। तो यहाँ पे केवल फॉर्म फॉर्म याद रखना, बाकी इनकी थ्योरी अपने सिलेबस में है भी नहीं और यहाँ पे अपन को दिया भी नहीं है। तो देखो क्या बताया टीडीएस में, grant of registration to person, उस पर्सन को रजिस्ट्रेशन देना रिक्वायर्ड टू डिडक्ट टैक्स, जो टीडीएस काटने के लिए लायबल हो या फिर जिसको टीडीएस काटना होता है या फिर टीसीएस से कलेक्ट करना होता है। रजिस्ट्रेशन किसको दिया जा रहा है, उस पर्सन को जो या तो टीडीएस काटने के लिए लायबल है या फिर जो टीडीएस काटता है या फिर टीसीएस से कलेक्ट करता है, उसको रजिस्ट्रेशन दिया जा रहा है। अब कैसे दिया जा रहा है देखो, the procedure is as under any person required to TDS. अगर कोई भी पर्सन जिसको टीडीएस काटना जरूरी है अंडर सेक्शन 51, याद रखना 51 तो आता है अपना टीडीएस का और 52 वो आता है अपना टीसीएस का। तो any person required to deduct tax under section 51 और a person required to collect tax at source under section 52, या तो वो 51 में क्या करना पड़ता है उसको टीडीएस काटना पड़ता है या फिर 52 में टीसीएस से कलेक्ट करना पड़ता है। Shall electronically submit an application, वो रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनिकली एक एप्लीकेशन सबमिट करेगा, ड्यूली साइंड और वेरीफाइड, जो क्या होगी ड्यूली साइंड और वेरीफाई होगी। कौन से फॉर्म में करेगा, जैसे ये अपना वहां पे नहीं आया, यहाँ पे आ रहा है आर ई जी जीरो सेवन, तो जो टीडीएस काटने के लिए लायबल है उसको R E G zero seven में रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा, R E G zero seven file करना पड़ेगा। और the grant of registration through the common portal, common portal पर उसको R E G zero seven file करना पड़ेगा। उसके बाद the proper officer may grant registration after due verification, जो प्रॉपर प्रॉपर ऑफिसर है वो वेरिफिकेशन करने के बाद उसको क्या दे देगा, रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर देगा। एंड इश्यू ए सर्टिफिकेट, और एक सर्टिफिकेट इश्यू कर देगा of registration, registration certificate issue कर देगा कौन से फॉर्म में, आर ई जी जीरो सिक्स में उसको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इश्यू कर देगा। नॉर्मली भी अपना आर ई जी जीरो सिक्स में ही जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दिया जाता है वो होता है, और यहाँ पे भी आर ई जी जीरो सिक्स में ही दे रहा है। Within a period of three working day, तीन दिन में दे देगा from the date of submission of application.
जिस दिन उसने रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन लगाया उसके अगले तीन दिन में आर ई जी जीरो सिक्स में उसको क्या मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिल जाएगा। ये तो आ गया अपना टीडीएस के बारे में। अब नीचे देखो बता रहे हैं अपन को टीसीएस के बारे में। Where upon an inquiry और pursuant to any other proceeding under the act, अगर कोई भी इंक्वायरी करनी हो प्रोसीडिंग अंडर द एक्ट, इस एक्ट में the proper officer is satisfied that a person, अगर प्रॉपर ऑफिसर क्या है सेटिस्फाइड है कि वो पर्सन टू हुम में certificate of registration has been issued, कि जिस पर्सन को रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दिया गया है इज नो लॉन्गर लायबल। अब वो क्या है, जैसे टीडीएस के बारे में अपन को बता रहे हैं कि अगर प्रॉपर ऑफिसर को ऐसा लगे कि जिस पर्सन को आर ई जी जीरो सिक्स में रजिस्ट्रेशन दिया गया है अगर वो अब टीडीएस काटने के लिए लायबल नहीं है, certificate of registration has been issued, जिसको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दिया जा चुका है, इज नो लॉन्गर लायबल, वो अब लायबल नहीं है किसके लिए, टू डिडक्ट टैक्स, वो अब टीडीएस काटने के लिए लायबल नहीं है अंडर सेक्शन 51, या फिर वो 52 में टीसीएस कलेक्ट करने के लिए लायबल नहीं है। तो प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा, may cancel the registration and such cancellation shall be communicated to said person electronically in R E G zero eight. तो ये क्या बता रहा है कि अगर कोई पर्सन जिसने रजिस्ट्रेशन तो ले लिया लेकिन अब वो ना तो टीडीएस काटने के लिए लायबल है ना ही कलेक्ट करने के लिए लायबल है, तो इसी सिचुएशन में प्रॉपर ऑफिसर क्या कर देगा, उसको आर ई जी जीरो एट में उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देगा। ठीक है,
यस सर।
यहाँ पे इतना याद रखो कि जो आर ई जी जीरो सेवन में तो अप्लाई करेंगे और आर ई जी जीरो सिक्स में उनको रजिस्ट्रेशन दे दिया जाएगा और आर ई जी जीरो एट में उनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद देखो क्या आ रहा है, अब ये भी देखो इनमें ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फॉर्म नंबर याद रख लेना इनमें। जैसे नीचे वाले बीच वाले में देखो इसमें क्या बताया, एनी पर्सन सप्लाइंग ओ आई डी आर, जो अपने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि कोई भी पर्सन ओ आई डी आर की सर्विस देता है outside India to a non taxable online recipient shall electronically submit an application, तो उसको भी रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा और रजिस्ट्रेशन के लिए उसको फॉर्म नंबर आर ई जी जीरो टेन में क्या करना पड़ेगा, आर ई जी टेन में उसको अप्लाई करना पड़ेगा। केवल यहाँ पे फॉर्म नंबर याद रखो कि अगर कोई ओ आई डी आर है तो उसको रजिस्ट्रेशन के लिए कौन सा फॉर्म फाइल करना पड़ेगा, आर ई जी टेन फाइल करना पड़ेगा। ये देखो सेक्शन 24 में कवर होता है, ओ आई डी आर को रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी होता है, तो यहाँ पे इसको कौन सा फॉर्म फाइल करना पड़ेगा, आर ई जी टेन फाइल करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन के लिए।
हाँ
केवल फॉर्म नंबर याद रखो, बाकी कुछ याद नहीं पड़ना इनमें। वेरे रजिस्टर्ड पर्सन, हाँ क्या क्या
सर, चैप्टर नहीं सर, ये पूरे चैप्टर में फॉर्म नंबर्स और कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन और नॉट लाइबल इतना लर्न रखो बस।
नहीं नहीं, इसमें एक तो देखो बाईस सेक्शन 22, 23, 24, 25, 26, 29 तक तो वो पूरा अपना इम्पोर्टेंट है ही। उसके बाद एक थर्टी सेक्शन हो रहेगा अपना।
ओके सर ठीक है।
इन सेक्शन को तो अच्छे से करना है, जो ये रूल बताए ना मैंने, इनमें केवल आप फॉर्म नंबर याद कर लेना। जैसे टीडीएस टीसीएस का हो गया, वो आईडीआर वगैरह का हो गया, ये नाम याद रख लेना, वैसे कुछ ज्यादा नहीं है इनमें। तो अब बता रहा है कि कोई भी सीटीपी या फिर एनआरटीपी है। सीटीपी और एनआरटीपी के लिए मैंने आपको बताया था कि एनआरटीपी को तो नाइन फाइल करना पड़ता है रजिस्ट्रेशन के लिए और सीटीपी को जीरो वन फाइल करना पड़ता है। अब क्या बता रहा है, period of register registration indicated in his application of registration an application in form GST REG zero REG 11 shall be submitted electronically through the common portal by such person before the end of validity of registration granted to him. अब ये क्या बता रहा है इसमें कि अगर कोई भी सीटीपी और एनआरटीपी है तो अपन ने क्या पढ़ा कि उनको एक्सटेंशन मिल सकता है 90 डेज का। अब अगर उनको एक्सटेंशन चाहिए होता है ना तो उनको फॉर्म नंबर आई आर ई जी इलेवन में आर ई जी इलेवन फाइल करना पड़ता है एक्सटेंशन टाइम के लिए। नॉर्मली तो उनको कौन सा सीटीपी को तो आर ई जी जीरो वन और एनआरटीपी को आता है अपना आर ई जी जीरो नाइन। लेकिन अगर अब उनको अब ना रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है वो एक्सटेंड करवाना है, बढ़ाना है टाइम पीरियड, तो उनको आर ई जी इलेवन में क्या करना पड़ेगा, अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है।
Okay okay.
उसके बाद ये आर ई जी जीरो सिक्स अपन ने पढ़ ही लिया कि रजिस्ट्रेशन ग्रांट किया जाएगा आर ई जी जीरो सिक्स में। उसके बाद देखो रूल सिक्सटीन आ रहा है, ये रूल सिक्सटीन देखना है अभी। अपने टोटल फॉर्म कितने पढ़ पढ़ लिए अभी तक, इलेवन पढ़ लिए, और आएंगे अभी देखो अप्रोक्स ट्वेंटी है इसमें, तो जितने पढ़े हैं उतने ही और आएंगे अभी। तो अभी आ रहा है रूल सिक्सटीन, रूल सिक्सटीन में आ रहा है सुओ मोटो रजिस्ट्रेशन। अपन ने सुओ मोटो कैंसिल के बारे में तो सुना था, लेकिन अब ये रजिस्ट्रेशन उसका अपोजिट हो गया। अपोजिट कैसा हो गया कि अगर प्रॉपर ऑफिसर को ऐसा लगे कि ये कोई पर्सन है, इसका रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है लेकिन वो करवा नहीं रहा, तो इसी सिचुएशन में वो खुद के बेस पे क्या कर सकता है, उस पर्सन का रजिस्ट्रेशन कर सकता है। जैसे अपन ने ट्वेंटी नाइन में पढ़ा कि वो हमारे प्रॉपर ऑफिसर है, वो रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर सकता है, तो यहाँ पे उसको रजिस्टर कैंसिल ही कर सकता है, तो उसको रजिस्ट्रेशन का भी पावर होता है। वो ऑन मोशन पे क्या कर सकता है, सुओ मोटो बेस पे अपना रजिस्ट्रेशन कर सकता है।
तो देखो कैसे करेगा, क्या क्या आ रहा है इसमें। Where pursuant to any survey, अगर कोई सर्वे, इंक्वायरी, इंस्पेक्शन, सर्च और any other proceeding under the act the proper proper officer find, अगर कोई भी सर्वे या इंक्वायरी या फिर इंस्पेक्शन में प्रॉपर ऑफिसर को ऐसा लगे that a person liable to registration, कि कोई एक पर्सन जो रजिस्ट्रेशन के लिए लाइबल है, has failed to apply for such registration, लेकिन वो रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करने में क्या हो गया, फेल हो गया। तो देखो क्या बता रहा है कि अगर कोई भी सर्वे, इंक्वायरी, इंस्पेक्शन या फिर सर्च में प्रॉपर ऑफिसर को ऐसा लगे कि कोई भी पर्सन रजिस्ट्रेशन के लिए लाइबल तो है, लेकिन वो क्या हो गया, रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए फेल हो गया, तो सच ऑफिसर में रजिस्टर, तो वो ऑफिसर या जो प्रॉपर ऑफिसर है वो क्या करेगा, मे रजिस्टर, वो खुद उसको रजिस्टर कर देगा the said person on temporary basis. किस बेस पे उसको रजिस्टर कर देगा, टेम्परेरी बेसिस पे उसको रजिस्टर कर देगा। And issue an order in form GST R E zero twelve है, और एक ऑर्डर इश्यू कर देगा उस पर्सन को आर ई जी जीरो ट्वेल्व में, और बता देगा कि मैंने आपको क्या कर दिया है, रजिस्टर कर दिया है। तो क्या करेक्ट निकला इस फर्स्ट क्लोज का, बताओ। हेलो,
Yes sir.
क्या समझ में आया इसमें फर्स्ट क्लोज में?
सर अगर अ, सर जो अ, वो जो प्रॉपर ऑफिसर होगा, अगर उसको मतलब अगर वो खुद से इंक्वायरी वगैरह करता है, इंक्वायरी या फिर कोई भी इंस्पेक्शन वगैरह करता है, और अगर वो कोई ऐसे पर्सन को फाइंड आउट करता है जो रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल है बट उन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया, तो वो खुद से ही उनका रजिस्ट्रेशन करा देगा टेम्परेरी बेसिस पर, ऑर्डर कर देगा रजिस्ट्रेशन टेम्परेरी बेसिस पर ऑर्डर लेने के लिए उसको ऑर्डर इशू कर देगा, मतलब टेम्परेरी बेसिस पर रजिस्ट्रेशन लेने के लिए उसको ऑर्डर इशू कर देगा in form GST R twelve.
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल याद रखना कि जो अगर टेम्परेरी बेस पे रजिस्ट्रेशन किया है प्रॉपर ऑफिसर ने, तो वो कौन सा फॉर्म फाइल करेगा, वो कौन सा फॉर्म में अप्लाई करेगा, आर ई जी जी ट्वेल्व में उसको ऑर्डर दे देगा। किसको, जिसका रजिस्ट्रेशन उसने किया है उसको ऑर्डर दे देगा।
Yes sir.
अब उसके बाद आ रहा है the registration grant under sub rule one, जो रूल अपन ने वन में पढ़ा है आर ई जी जीरो ट्वेल्व वाला, उसमें अगर जो भी रजिस्ट्रेशन दिया गया है सेल बी इफेक्टिव, वो इफेक्टिव कौन सी डेट से होगा, from the date of order granting registration. जिस दिन उस प्रॉपर ऑफिसर ने क्या किया है, रजिस्ट्रेशन का ऑर्डर दिया है, वहाँ से ही वो इफेक्टिव माना जाएगा।
Yes sir.
Every person to whom a temporary registration has been granted under sub rule, प्रत्येक वो पर्सन जिसको सब रूल वन, रूल 16 के सब रूल 1 में क्या किया गया है, टेम्परेरी जिनका रजिस्ट्रेशन दिया गया है उनको सेल विद इन 90 डेज, उनको 90 डेज में क्या करवाना पड़ेगा, from the date of the grant of such registration, जिस दिन उनको रजिस्ट्रेशन दिया गया है उसके अगले 90 डेज में सबमिट एन एप्लीकेशन, एक एप्लीकेशन लगाना होगा और registration in the form and manner provided in rule 8 और रूल 12 है। जो भी अपन ने रूल 8 और 12 पढ़े थे पीछे कि उसको आधार पेन वगैरह जमा करवाना पड़ेगा, आर ई जी जीरो वन में अप्लाई करना पड़ेगा, तो वो सेम प्रोसेस जो अपन ने पहले पढ़ी है उसके अकॉर्डिंग उसको रजिस्ट्रेशन फिर से करवाना पड़ेगा।
Yes sir.
मतलब अगर किसी को भी टेम्परेरी बेस पे रजिस्ट्रेशन दिया गया ना, तो जिस दिन उसको रजिस्टर किया गया है, रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया, उसके अगले 90 डेज में वो पर्सन क्या करेगा, जो भी रूल 8 और 12 में जो प्रोसेस बताई गई है उसके तहत वो क्या करेगा, रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेगा।
Yes sir.
उसके बाद आ रहा है यूआईएन के बारे में। यूआईएन के बारे में ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें। जो मैंने बताया था ना कि यूआईएन नंबर किसको दिए जाते हैं, जैसे मैंने बताया था कि कुछ स्पेशल लोगों को ये नंबर दिए जाते हैं ताकि उनको टैक्स का रिफंड किया जा सके। जैसे कोई भी फॉरेन का एम्बेसी हो गया, कोई भी इंटरनेशनल एम्बेसी हो गया अपना, तो उन सबको क्या करना पड़ता है, अपन को यूआईएन नंबर देना पड़ता है। तो उसके बारे में बताया, देख लो एक बार क्या बताया इसमें। रजिस्ट्रेशन नंबर याद रखना, इसमें भी वही है। Every person required to be granted, granted a U, UIN number subsection 9 of section 25। 25 का सबसेक्शन 9 में अपन ने यूआईएन के बारे में पढ़ा था, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर, नाम याद रखना। और GSTIN का भी नाम याद रखना, goods and services tax identification number.
Yes sir.
अगर 25(9 में उनको क्या किया गया है, every person required to be granted a UIN, तो यूआईएन देना जरूरी रहेगा। अंडर सबसेक्शन 9 ऑफ 25 में सबमिट एन एप्लीकेशन, वो लोग क्या करेंगे, एक एप्लीकेशन फाइल कर देंगे इलेक्ट्रॉनिकली, कौन से फॉर्म में, फॉर्म GST REG 13 में कर देंगे, जो ड्यूली साइंड और वेरीफाई होगी मैनर स्पेसिफाइड इन रूल 1। जो भी कॉमन पोर्टल पे रूल 1 में जो भी तरीका बताया गया उस तरीके से वो एप्लीकेशन होगी। उसके बाद बताया द प्रॉपर ऑफिसर में अपॉन सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, जैसे ही उसके द्वारा एप्लीकेशन लगा दी जाती है तो प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा, इन फॉर्म GST REG 13, 13 और after filing of the said form assign a UIN generate कर देगा to said person and issue a certificate. REG zero six में वो क्या कर देगा, REG जीरो सिक्स में उस यूआईएन पर्सन को क्या दे देगा, रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर देगा। मतलब यूआईएन को 13 में तो अप्लाई करना पड़ेगा और जीरो सिक्स में क्या मिल जाएगा, उसको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा।
ठीक है।
यस।
उसके बाद देखो क्या आ रहा है रूल 18 के बाद में, रूल 17 के बाद में आ रहा है रूल 18 कि अब देखो जिस भी पर्सन को रजिस्ट्रेशन मिल गया, अब उस रजिस्ट्रेशन नंबर का